लोकी का सीजन नमबर टू आज अपने सिक्स एपिसोड ग्लोरियस परपस के साथ फाइनली खतम हो चुका है और इसे देखने के बाद मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा कि ये आज तक की बन उफ दा बेस्ट नहीं दी बेस्ट मारवल टीवी सो एवर मेड है क्योंकि इसक इसको इन्होंने काफी अच्छे से सेट अप किया है और अब मैं फीचर में ये देखना इंट्रेस्टिंग होगा कि कैसे लोकी इस मल्टिवर्सल सागा को लीड करेगा लेकिन लोकी के सीजन नमबर टू के फिनाले एपिसोड पर बात करने से पहले हलो गाइस मैं हूँ अपसे एक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अभी एक्स्प्लेंज तो सबसे पहले बात करूँ इस एपिसोड पर तो ये एपिसोड अपने पूरे सीजन की तरही काफी जारा लाजबाब और काफी जारा इंट्रीगिंग था और जो की 56 मिनट का था औ जो की लोकी से हम सीजन वन से असोसियेट करते आ रहे हैं और इसकी सबसे अच्छी बात ये है कि ये बाकी मारवल सोस की तरह लास्ट में डिप नहीं करता है और एक हमें सेटिस्पाइंग और काफी धमाकेदार फिनाले प्रोवाइट करवाता है जिसके लिए लोकी के नहीं बट इंपोर्टेंट केरक्टर प्ले करते हैं इसके बाद इस एपिसोड की एंडिंग की बात करूं तो इसकी एंडिंग में हमें देखने को मिलता है कि लोकी खुड टैंपरल लूम को रोकने का कोसिस करता है और इसके एंड में वो सारी ब्रांच इसको कंट्रोल करक यू रुमेंस की कुरसी पर बैट जाता है जैसा कि यू रुमेंस ने सीजन वन के एंड में कहाता है कि या तो मुझे मार दो या मेरी जगा ले लो जिससे अब लोकी के पास काफी जारा पावर आ चुकी है क्योंकि अब वो सारी टाइम लान्स को कंट्रोल कर रहा है और वो अब एक्चुली में हीव रिमेंस बन चुका है तो अब ये देखना काफी जारा इंटरेस्टिंग होगा कि लोकी कैसे आने वाले फ्यूचर में एविंजर्स के साथ मिलकर कैंग को रोकने की कोसिस करता है और कैसे मल्टि वर्सर बोर को रोकता है बाकी आप बताइए मुझे इस वीडियो के कमेंट्स में कि आपको लोकी का फिनाले कैसा लगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चेनल को सबस्क्राइब करें ताकि मैं ऐसी वीडियोस फ्यूचर में लाता रहूँ और मैंने हाली में Attack on Titan के सिनाले एपसोड के उपर और उसके उपर एक और वीडियो ऐसे वाली वीडियो बनाई है जिसे आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन्स पर और मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में बाई